Hello everyone, I am Ramesh Nishad and I welcome you all on behalf of Abhipsa and Abhipsa team. जैसा कि आप सब जानते हैं कि लास्ट वीडियो लेक्चर में हमने डिस्कस किया था BLUE PRINT के बारे में, आज हम जानने वाले हैं स्ट्रेटजी के बारे में। कोई भी एग्ज़ाम एक रेस की तरह है और उस रेस में हजारों और लाखों लोग रहते हैं और हजारों और लाखों लोगों में आपको टॉप में आना है, फर्स्ट नंबर पे आना है। इसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है? इसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है आपको टाइम की वैल्यू पता होनी चाहिए। एक एक सेकेंड, एक एक पल काफ़ी कीमती है, समय धन है और उस कीमत को आपको समझनी होगी, तभी आप सफल हो सकते हैं। और समय के साथ साथ आपको एक योजना की आवश्यकता होगी, एक स्ट्रैटेजी की आवश्यकता होगी, एक रणनीति की आवश्यकता होगी और उसी स्ट्रैटेजी के द्वारा आप सफलता के मुकाम पे पहुंच सकते हैं। तो आपका गोल क्या है? आपका जो गोल है वो है उसी टॉप लेवल पे जाना, आपको सफल होना है, उन हजारों और लाखों बच्चों को आपको पीछे छोड़ना है, आपको फर्स्ट नंबर पे आना है। तो बच्चों, मैं आपके लिए लेकर आया हूं कक्षा 12वीं के english के लिए एक ऐसी स्ट्रेटजी जिसके द्वारा आप अपने लक्ष्य को हासिल कर सकते हैं। आपका लक्ष्य क्या है? आपका लक्ष्य है 80 आउट ऑफ 80 नंबर लेकर के आना और इसके लिए आवश्यकता होगी एक ऐसी स्ट्रेटजी की जिसके द्वारा आप अपने गोल को हासिल कर सकते हैं, आप नंबर वन पे आ सकते हैं। तो इसके लिए हम स्टार्ट करते हैं हमारी स्ट्रेटजी और उस स्ट्रेटजी के द्वारा हम अपने गोल को अचीव कर सकते हैं। तो अभीप्सा Education For excellence में आपको क्या-क्या चीज़ें प्रोवाइड की जाएगी इसके बारे में मैं आपको अच्छे से बताता हूं, जिससे, जिसके द्वारा आप अच्छे से अच्छे नंबर लेकर के आ सकते हैं। तो आपकी जो चीज़ें हैं, आपको जो स्टडी मटेरियल प्रोवाइड की जाएगी, सो उनमें से ये चीज़ें हैं जैसा कि आप जानते हैं। और इसके अलावा आप सबसे पहले ये डिसाइड करिए कि आपके पास समय कितना होता है एग्ज़ाम के टाइम। एग्ज़ाम में आपको 3 घंटे समय मिलते हैं और उस 3 घंटे में आपको पूरा 80 नंबर लेकर के आने होते हैं। आपको सारे क्वेश्चंस, सारे क्वेश्चंस के आंसर्स बनाने होते हैं। तो आपको 3 घंटे को कैसे और कैसे यूटिलाइज करना है। तो सबसे पहले आप अपने माइंड में सोचिए कि जितने भी क्वेश्चंस है, इन क्वेश्चंस में सबसे आसान और सबसे कम समय कौन से क्वेश्चन में लगने वाला है। तो आप पहले डिसाइड करिए और सबसे आसान और सबसे कम समय लगने वाला जो क्वेश्चन रहेगा उसी को आप सबसे पहले सॉल्व करिए। उसके बाद आपने जैसा पहले कर लिया, उसके बाद देखिए कि अब सबसे आसान और सबसे सरल, सबसे कम समय लगने वाला क्वेश्चन कौन सा है, तो उसके बाद फिर उसको करिए। और ऐसा करते अगर यदि आप सॉल्व करते हैं तो आपका माइंड भी काफ़ी रिलैक्स होता जाएगा, आप बहुत आसानी से बनाते जाएंगे और आप 3 के 3 घंटे में आप अपना सारा क्वेश्चन के आंसर्स आसानी से दे सकते हैं। इससे क्या होता है कि आपका जो तनाव है, आपका जो प्रेशर है, वो कम होता जाता है और आप बहुत आसानी से बना लेते हैं। क्योंकि अक्सर ऐसा होता है कि हम क्या करते हैं, हम ज़्यादा नंबर्स के चक्कर में हम अपने जो आसान क्वेश्चन है उनके आंसर नहीं दे पाते हैं। बाद में पता चलता है कि हमारे पास समय ही नहीं है और जिसकी वजह से हमारा जो प्रेशर है, हमारा जो तनाव है वो बहुत बढ़ जाता है और हम जो सरल क्वेश्चन है उनके आंसर्स भी भूल जाते हैं। तो अक्सर ऐसा होता है। तो इसीलिए आप सबसे पहले यही डिसाइड करिए कि आपके लिए सबसे आसान कौन सा है। तो सबसे आसान जैसा कि होता है एमसीक्यूज। एमसीक्यूज जो कि काफ़ी आसान होता है, हम पढ़े हुए रहते हैं। अब इसमें क्या है, सामान्य से आंसर बस देना रहता है, तो उसी को हम पहले करेंगे। तो हमारे जो वीडियो आएंगे वो पहले आपके एमसीक्यूज से आएंगे, जिसमें से फ्लेमिंगो बुक से आपके आएंगे आठ नंबर के एमसीक्यूज। ओके, तो ये जो फ्लेमिंगो बुक से आठ नंबर्स के आएंगे, जिसमें से प्रोज से आपके चार नंबर के आएंगे, पोएट्री से आपके चार नंबर के आएंगे, जिसमें एकदम आसान रहेगा, एमसीक्यूज रहेगा। चार क्वेश्चंस में से, चार ऑप्शंस में से आपको एक ऑप्शन को चुनना होता है, यानी काफी आसान होता है। तो ये आपके आठ नंबर ऐसे ही पाँच मिनट में बन जाएंगे, आपको ज़्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। तो ये आपका हो गया। फिर उसके बाद हम आपके लिए आएंगे, लेकर के आएंगे ग्रामर। ग्रामर आपके दस नंबर के आएंगे। यदि आपको ग्रामर अच्छे से पता है, ग्रामर यदि आपको बहुत अच्छे से पता है तो आपके लिए ज़्यादा टाइम नहीं लगने वाला, क्योंकि ग्रामर में क्या क्या चीज़ें पूछेंगे, tense related question, voice related, narration, determiners, article, यानी डिटर्मिनर्स का ही पार्ट होता है आर्टिकल्स, ओके। और ये है क्वेश्चन टैग, क्वेश्चन टैग हो गया, प्रेपोजिशंस, कंजंक्शन, क्लॉसेस, इतने सारे ग्रामर पूछे जाते हैं। तो ये आपके 10 के 10 नंबर ऐसे ही आ जाएंगे। तो हम प्रीवियस ईयर के जितने भी ग्रामर्स आए हुए हैं उसको बहुत आसानी से वीडियो लेक्चर के माध्यम से सेपरेट वीडियोस में अच्छे से डिस्कस करेंगे। इसके बाद आर्टिकल्स को एक अलग अच्छे से समझाएंगे, ए इन द का यूज कैसे और किस तरह से करते हैं, क्वेश्चन टैग को कैसे अच्छे से हम बना सकते हैं। क्वेश्चन टैग कोई मुश्किल काम नहीं है, बहुत ही आसान है। तो इसके लिए हम सेपरेट वीडियोस आपके लिए देंगे। इसके बाद जो क्वेश्चन आंसर है, क्वेश्चन आंसर प्रीवियस ईयर के, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन आंसर्स, जिसमें से फ्लेमिंगो से आपके आएंगे बारह नंबर्स के, विस्टास से आपके दस नंबर के आएंगे। तो इनको हम बहुत अच्छे से, बहुत आसानी से समझेंगे, क्योंकि हमें क्वेश्चन आंसर्स रटने नहीं है, क्वेश्चन आंसर्स हमें अच्छे से समझ करके जाना है, ताकि यदि हम भूल भी गए तो भी हम उसको लिख सके। तो ऐसा हम बहुत अच्छे से, बहुत आसानी से समझ करके जाएंगे। तो इसके लिए आपको वीडियो लेक्चर के माध्यम से प्रोवाइड किया जाएगा और उस वीडियो लेक्चर को देखने के बाद आप देखेंगे कि हाँ, सच में आप भूल नहीं सकते हैं। तो ये रहेंगे notice writing, advertisement, poster, invitation, इनमें से हर एक चीज़ों को हम एक एक चीज़ों को समझाएंगे। तो इनमें से जो है चार नंबर के आपके आएंगे। तो इसका फॉर्मेट कैसा रहेगा, किस तरह से रहेगा, कैसे लिखेंगे तो पूरा का पूरा नंबर मिले, ऐसा मैं आपको अच्छे से बताऊंगा। इसके बाद हम क्या देखेंगे, अनसीन पैसेज, जो कि बारह नंबर का आया है।
और ये आपके लिए क्या है, एक पका पुकाया भोजन की तरह है। क्यों? क्योंकि अनसीन पैसेज को आपको अलग से टाइम निकाल करके घर में पढ़ने की जरूरत नहीं है। आपको सिर्फ पता होना चाहिए वो आइडिया, वो थॉट जिसके द्वारा आप अनसीन पैसेज को बना सकते हैं। अनसीन पैसेज के लिए आपको ये पता होना चाहिए, वो तरीका, वो तौर तरीका, वो वे पता होना चाहिए जिसके द्वारा दिए गए जो क्वेश्चंस है उनके आंसर आप अच्छे से दे सके। तो ये काफ़ी आसान होता है और इसके लिए हम सेपरेट वीडियोस अच्छे से डिस्कस करेंगे। तो ये आपके 12 के 12 नंबर ऐसे ही आ जाएंगे। ईमेल लेटर एप्लीकेशन ये कैसे लिखे जाते हैं, इसका फॉर्मेट कैसा होता है, ये इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। ये आपके 6 नंबर के आएंगे और बहुत ही आसान है। इसमें आपको तरीका पता होना चाहिए कि कैसे और किस फॉर्मेट में हम लेटर एप्लीकेशन को लिखते हैं। एप्लीकेशन लेटर का ही एक रूप होता है, एक फॉर्मल लेटर ही होता है। नोट मेकिंग, नोट मेकिंग कैसे करते हैं, किस तरह से करते हैं, तो ये आपका 4 नंबर का ये आएगा। उसके बाद फिर समरी, समरी कैसे लिखना है, किस तरह से लिखना है, ये 4 नंबर का आपका समरी रहेगा। समरी जैसा कि मैंने बताया था कि आपने कोई मूवी देखी, मूवी देखने के बाद आप क्या करते हो, 4 से 5 मिनट में, 2 से 3 घंटे की मूवी को आप 4 से 5 मिनट में, 6 मिनट में आप क्या कर देते हो, बता देते हो। तो वही होता है समरी। यानी हम, हमें पैसेज दिया रहेगा, उस पैसेज को आपको कम से कम शब्दों में आपको बताने होते हैं, तो ये होता है समरी। उसके बाद आर्टिकल कंपोजिशन, ये 10 नंबर के आएंगे। तो आर्टिकल कंपोजिशन क्या होता है, ये किसी भी टॉपिक पे लिखने होते हैं, तो ये आपके 10 नंबर के आएंगे। कौन-कौन से आर्टिकल्स आते हैं इसके बारे में, वो जो हम ग्रामर वाला आर्टिकल है वो अलग आर्टिकल है, ठीक है, ये अलग आर्टिकल, ये एक टॉपिक रहता है, उसके बारे में हमें लिखने होते हैं 250 से 300 शब्दों में। तो इस तरह से आर्टिकल्स कौन-कौन से रिपीट, कौन-कौन से रिपीट होते हैं, इसके बारे में हम सेपरेट वीडियोस में डिस्कस करेंगे। तो आप सबसे पहले डिसाइड करिए कि आपके पास एक क्वेश्चन पेपर है और उस क्वेश्चन पेपर में सबसे आसान, सबसे कम समय लगने वाला क्वेश्चन कौन सा है। इसी मंत्र को आप रखे रहिए और आप बनाते चलिए। उसके बाद सबसे जो टफ है, जिसमें सबसे ज़्यादा समय लगने वाला है, उसी को आप सबसे लास्ट में लिखिए। जैसे कि ये आर्टिकल है जिसमें आपको टाइम लगने वाला है, 20 से 25 मिनट, 30 मिनट भी लग सकता है, तो इसको आप मेरे ख्याल से आप इसको लास्ट में ही लिखिए, क्योंकि इस उस समय आप एक उस वे में रहोगे कि आप लिखते जाओगे, लिखते जाओगे, लिखते जाओगे, तो ये आपके माइंड में रहेगा। तो इसको आप लास्ट में करिए क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा वक्त लगने वाला है, ठीक है। तो इसको आप लास्ट में करिए, सबसे आसान को सबसे पहले करिए और इसके बाद आप अपने गोल तक पहुंच सकते हैं। और आपका गोल क्या है इसको आप कभी मत भूलिए, 80 आउट ऑफ 80, क्या 80 आउट ऑफ 80, 80 में से 80 आपको लेकर के आने हैं। और इसलिए हमारी पूरी टीम, अभीप्सा की टीम आपके साथ है और अभीप्सा की टीम आपके साथ है तो आपको डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। जिसमें से दीपा वर्मा मैम है जो कि कैरियर काउंसलर, डायरेक्टर, samajik vigyan एंड vigyan पढ़ाती है, बहुत ही सिंपल वे में पढ़ाती हैं। छाया प्रतिभा खिलवाड़ है जो कि vigyan, jeev vigyan को बहुत आसानी से, बहुत अच्छे से, मज़े के साथ पढ़ाती है। हिमांशु सोनी सर है जो कि maths को बहुत ही अच्छे से और एक कॉमेडियन की तरह बहुत अच्छे से पढ़ाते हैं ताकि आपको बोर ना हो, बहुत आसानी से समझाते हैं। अभिनव तोसांसु पांडे सर है जो कि भौतिक शास्त्र को बहुत अच्छे से पढ़ाते हैं, इनको काफ़ी एक्सपीरियंस भी है और ये बहुत अच्छे से पढ़ाते हैं। टकेश्वर साहू सर है, ये maths के एक एक फार्मूला को, एक एक स्ट्रक्चर को बहुत आसानी से पॉइंट टू पॉइंट पढ़ाते हैं। उसके बाद लोकेश विश्वकर्मा जी है जो कि रसायन शास्त्र को बहुत अच्छे से दबदबा के साथ पढ़ाते हैं। और हरीश साहू सर है, ये vigyan को बहुत अच्छे से पढ़ाते हैं। तो हमारी जो फैकल्टी है वो पूरे आपके साथ है और मैं english के लिए तो हूँ ही, तो इसलिए आप हमारे साथ बने रहिए क्योंकि हमारे साथ ऐसे एक्सपीरियंस्ड, वेल क्वालिफाइड पूरे फैकल्टी आपके साथ है, तो आपको डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप हमारे साथ बने रहिए और हमारे वीडियोस को देखते रहिए। अधिक जानकारी के लिए आप हमारे नंबर्स पे कॉल कर सकते हैं, दिए गए वेबसाइट पे आप विजिट कर सकते हैं, आप Abhipsa app Google Play Store से भी डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। और इस तरह से आप वीडियो को देखिए, समझिए और एक नए स्ट्रेटजी के साथ अपने मन में विचार लाइए कि हाँ मैं सफल हो सकता हूँ, हाँ मैं कामयाब हो सकता हूँ, हाँ मैं हजारों लाखों से भी ज़्यादा तेज दौड़ सकता हूँ, मैं भाग सकता हूँ और मैं सफल हो सकता हूँ और कोई मुझे रोकने वाला नहीं है, मैं सफल हो सकता हूँ। ये कॉन्फिडेंस अपने मन में रखिए। ये कॉन्फिडेंस यदि आपके मन में आ गया कि हाँ yes I can do it, then you can, yes you can, आप कर सकते हो। और इसके लिए आप हमारे साथ बने रहिए। मैं मिलूंगा एक, एक इंटरेस्टिंग लेसन के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।